चर्च पर दस भयानक सताव, मसीहियों को मृत्युदंड। चर्च इतिहास की पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि किस तरह रोमी सरकार ने चर्च और मसीहियों पर सताव करना आरंभ कर दिया था। वे इस बात के खिलाफ नहीं थे कि मसीही यीशु मसीह को मानते थे, लेकिन उन्हें इस बात से आपत्ति थी कि मसीही यानी क्रिश्चियंस यीशु के अलावा किसी और देवी देवता को नहीं मानते थे। इसीलिए वे रोम के देवी देवताओं के लिए बलिदान भी नहीं चढ़ाते थे और ना ही वे रोम के सम्राट की ओर से कोई बलिदान चढ़ाते थे, जबकि रोम के दूसरे धर्म तो ऐसा ही करते थे। तो एक तरह से मसीहत अन्य धर्मों के साथ सम्मिलित नहीं होती थी और अलग ही रहती थी, जिसकी वजह से मसीहियों को रोम का शत्रु कहा जाने लगा। रोम उन्हें देशद्रोही समझने लगा और यही कारण था कि रोमी सम्राट मसीहियों पर भारी सताव करने लगे। आज इंडिया में भी कुछ ऐसा ही होता है। मसीही अन्य धर्मों के रीति रिवाजों में शामिल नहीं होते तो उन्हें देशद्रोही कहा जाता है, जबकि सच तो यह है कि केवल बाइबल ही एक ऐसी किताब है जो मसीहियों को अपने देश के कानून मानने और अपनी सरकार के लिए प्रार्थना करने को कहती है। रोमियो का तेरह एक, हर एक व्यक्ति प्रधान अधिकारियों के अधीन रहे, क्योंकि कोई अधिकार ऐसा नहीं जो परमेश्वर की ओर से ना हो, और जो अधिकार हैं वे परमेश्वर के ठहराए हुए हैं। इससे जो कोई अधिकार का विरोध करता है वह परमेश्वर की विधि का सामना करता है, और सामना करने वाले दंड पाएँगे। पहला तीमुथियुस दो दो, राजाओं और सब ऊँचे पद वालों के निमित्त प्रार्थना करें, ताकि हम विश्राम और चैन के साथ सारी भक्ति और मान मर्यादा से जीवन बिता सकें। देशभक्ति के विषय में इतने स्पष्ट निर्देश मैंने किसी और शास्त्र में नहीं देखे हैं। फिर मसीहियों को देशद्रोही क्यों कहा जाता है, यह कहकर कि ये तो विदेशी धर्म को मानते हैं। हमारे देश में क्रिश्चियनिटी के विषय में स्कूलों में कुछ नहीं सिखाया जाता, इसलिए आज भी ज्यादातर लोग यही समझते हैं कि मसीहत अंग्रेज लेकर आए थे इंडिया में, जबकि मसीहत तो इंडिया में 2000 साल पुरानी है, जब यीशु के 12 शिष्यों में से एक थोमा, अंग्रेजी में थॉमस, इंडिया के केरल राज्य में आया था यीशु का प्रचार करने के लिए। तो 2000 साल से इंडिया में चल रहे धर्म को विदेशी धर्म कहना कहां तक उचित है? लेकिन यीशु ने 2000 साल पहले ही कह दिया था यूहन्ना 15:20 में, याद रखो, यदि संसार ने मुझे सताया है तो तुम्हें भी सताएँगे, और यदि उन्होंने मेरी बात मानी तो तुम्हारी भी मानेंगे।
और यीशु की यह बात बिल्कुल सच साबित हुई। यीशु के जाने के बाद से ही मसीहियों पर सताव शुरू हो गया था, जो आज तक चल रहा है। लेकिन उस समय से ही बहुत से लोगों ने यीशु के वचन को स्वीकार भी किया और आज भी कर रहे हैं। तो इस क्लास में हम पढ़ेंगे मसीहत के इतिहास में रोम द्वारा चर्च पर 10 भारी सताव। पहला सताव शुरू हुआ सम्राट नीरो के शासनकाल में चौसठ से अड़सठ एडी के बीच में, मतलब यीशु से लगभग 35 साल बाद। चौसठ एडी में रोम में एक भयानक आग लग गई थी जो छह दिन और छह रात जलती रही। रोम नगर का बहुत बड़ा भाग जलकर राख हो गया। तब यह अफवाह फैल गई कि वो आग सम्राट नीरो ने स्वयं लगवाई थी ताकि वो एक बड़ी जगह खाली करके अपने लिए एक नया महल बना सके। इसकी वजह से रोम के नागरिक सम्राट नीरो से नफरत करने लगे थे। नीरो ने उनकी नफरत से बचने के लिए मसीहियों पर इल्जाम लगा दिया कि मसीहियों ने वो आग लगाई थी, जबकि ये बिल्कुल झूठ था, क्योंकि मसीही तो शांतिप्रिय लोग थे। लेकिन नीरो ने इसी बहाने बहुत से मसीहियों को गिरफ्तार करवा दिया। रोमी इतिहासकार टैसिटस ने लिखा कि बड़े-बड़े कोलोजियम्स में नीरो ने बहुत से मसीहियों को जानवरों की खाल में लपेटकर जंगली कुत्तों और भूखे शेरों के सामने डलवा दिया ताकि वे उन्हें फाड़ खाएं। दूसरे बहुत से मसीहियों को उसने क्रूस पर चढ़वा दिया। शाम को अंधेरा होने के बाद मसीहियों को बगीचों में ऊंचे खंभों पर बांध दिया जाता था और उनके कपड़ों को डामर या तारकोल से लेप दिया जाता था, फिर उन्हें जिंदा जला दिया जाता था। उनके शरीर में लगी आग बगीचों को रोशन कर देती थी और नीरो इसका बड़ा आनंद उठाया करता था। अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। यह वीडियो हमारे अगस्त के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी अगस्त का महीना शामिल है उनको यह वीडियो उनके माय अकाउंट में अगस्त के वीडियोस में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे।
इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा। 240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए। अगर आप हमारे WEBSITE के विषय में जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो आप YouTube पर हमारा संदेश देख सकते हैं, जिसका शीर्षक है एक विशेष सूचना, हमारी मिनिस्ट्री का अगला चरण, second phase of our ministry. उसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है।